गाइस त्री घातक गेंदबाज जो IPL 2024 में परपल कैप का खिताब जीत सकते हैं IPL 2024 की शुरुआत 22 मार्च से होने जा रही है TB's Cricket को अकसर बल्लेबाजों का खेल कहा जाता है लेकिन पिछले कुछ सालों में गेंदबाजों ने दिखाया है कि किसी भी टीम की जीत के लिए अच्छी गेंदबाजी कितनी एहम है तीन गेंदबाज ऐसे हैं जो इस IPL सीजन में सबसे ज़्यादा विकेट लेंगे ये तीन खतरनाक गेंदबाज है परपल कैप के सबसे बड़े दावेदार जस्प्रीद गुमराज फॉम में है और IPL 2024 सीजन में परपल कैप का खिताब भी जीत सकते हैं IPL में जस्प्रीद गुमराज शुरुआती ओवरों में जितने खतरनाक रहे हैं डेथ ओवरों में भी उतने ही खतरनाक है नई गेंद हो या पुरानी पहला ओवर हो या आखिरी ओवर भारतिय तेज गेंदवाज जस्प्रीद गुमराज के पास बल्लेबाज का कोई जवाब नहीं है IPL में अब तक गुमराज डेथ ओवरों में बल्लेबाजों के लिए बुरा सपना सावित हुए है इस IPL सीजन में सबसे ज़्यादा विकेट जस्प्रीद गुमराज ले सकते हैं युजवेंद चहल ने IPL में हमेशा अच्छा प्रदर्शन किया है युजवेंद चहल IPL में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदवाज भी है युजवेंद चहल ने 145 IPL मेचों में 187 विकेट लिये है युजवेंद चहल IPL में राजस्थान रोयल्स के लिए खेलते हैं युजवेंद चहल पावर प्ले और बीच के ओवरों में काफी खतरनाक साबित हुए है भारती अपिच पर मोहित शर्मा की घातक देद बॉलिंग को देखते हुए उन्हें इस साल पर पल कैप जीतने का दावेदार माना जा रहा है तेज गेंदबाज मोहित शर्मा 2014 में TBS World Cup और 2015 में ICC One Day World Cup के दोरान टीम इंडिया का हिस्सा थे मोहित शर्मा ने IPL 2023 सीजन में 14 मैच खेलते हुए कुल 27 विकेट लिए मोहित शर्मा IPL 2023 में दूसरे सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज है जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना इंस्टेग्राम में लगातार वीडियो हम आपके लिए मापर डालते रहेंगे ठीक है थैंक्यो फो वाचिंग